हेलो फ्रेंड्स, bagdwa SB के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। होली पर्व 2022 की सभी को बधाई हो। यहाँ हमने साइंस टेस्ट सीरीज के नाम से एक टेस्ट सीरीज शुरू कर रखी है जो REET LEVEL-2, इसके अलावा Army, GD, SSC, Railway 10+2 2022 में होने वाले तमाम एग्जामिनेशन के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट साबित होगी। फ्रेंड्स, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और पहली बार अगर चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो इसे सब्सक्राइब करें और शेयर ज़रूर करें। फ्रेंड्स, आज जो हमारा टॉपिक रहेगा उस पर हम बात करेंगे मानव मस्तिष्क की। आज जितने भी हमारे स्पेसिफिक क्वेश्चन रहेंगे वो रहेंगे मानव मस्तिष्क पे। मानव मस्तिष्क के पर स्पेसिफिक टॉपिक की सीरीज लेकर हमने आए हैं, तो एक बार जरूर वीडियो को शेयर करें। तो पहला क्वेश्चन है स्क्रीन पे फ्रेंड्स, वृषण तथा अंडाशय में अयुग्मित युग्मकों के निर्माण की विधि को क्या कहा जाता है? फ्रेंड्स, वृषण तथा अंडाशय में अगुणित युग्मकों की निर्माण विधि को क्या कहा जाता है? तो इसको बोलते हैं युग्मनज। इसका नाम क्या होता है फ्रेंड्स? युग्मनज के नाम से इसको जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, मादा में उपस्थित अंडाणु मैथुन के दौरान नर द्वारा छोड़े गए शुक्राणुओं के संपर्क में आते हैं, इस प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो इस प्रक्रिया को कहते हैं फ्रेंड्स निषेचन। निषेचन के नाम से इस प्रक्रिया को जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे फ्रेंड्स, यहां देख रहे होंगे आप कि युग्मनज समसूत्री विभाजन के द्वारा एक संरचना बनाता है जिसे कोरक कहा जाता है। कोरक अंत्य स्तर में जाकर स्थापित हो जाता है। इस प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? इस कोरक बनने की प्रक्रिया विदलन व भ्रूण का रोपण कहलाती है फ्रेंड्स। विदलन तथा भ्रूण का रोपण कहलाती है। यहाँ नोट करके स्पेसिफिक बातें लिखी हुई है। अब हमारे जो टॉपिक है मानव मस्तिष्क के शुरू होते हैं यहाँ से। अंग तंत्रों के आपस में समन्वय हेतु शरीर में विशेष प्रकार का एक तंत्र कार्य करता है जिसे तंत्रिका तंत्र कहा जाता है। विभिन्न तंत्रों में समन्वय को बेहतर ढंग से स्थापित करने हेतु मानव शरीर में एक अन्य तंत्र स्रावित, उसको बोलते हैं फ्रेंड्स स्रावित तंत्र। तो एक तो हमारे शरीर में अंगों का समन्वय करने के लिए, सूचनाओं का आदान प्रदान करने के लिए, संवेग को एक स्तर से दूसरे स्तर तक पहुंचाने के लिए तंत्रिका तंत्र काम करता है। और इस तंत्रिका तंत्र पूरे शरीर की कंट्रोलिंग नहीं कर सकता, इसकी सहायता करने के लिए एक एक तंत्र और होता है जिसे बोलते हैं अंतःस्रावी तंत्र के नाम से भी इसको जानते हैं। ये स्पेसिफिक दो परिभाषिक टॉपिक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, तंत्रिका तंत्र कितने भागों में विभाजित होता है? तंत्रिका तंत्र जो है फ्रेंड्स दो भागों में विभाजित होता है। एक होता है हमारा केंद्रीय तंत्रिका तंत्र और एक होता है परिधीय तंत्रिका तंत्र। तो तंत्रिका तंत्र जो है दो भागों में बंटा होता है, एक केंद्रीय तंत्रिका तंत्र और एक है परिधीय तंत्रिका तंत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स स्क्रीन पे, ऐसी तंत्रिका, ऐसी तंत्रिका जो उद्दीपन को ऊतकों व अंगों से केंद्रीय तंत्रिका तंत्र तक पहुंचाती है। उद्दीपन को ऊतक और अंगों से कहां पहुंचाती है? केंद्रीय तंत्रिका तंत्र तक पहुंचाती है, उसको बोलते हैं संवेदी या अभिग्राही। क्या बोला जाता है फ्रेंड्स? उसको बोलते हैं संवेदी बोलते हैं या अभिवाही बोलते हैं। इसके उल्टा जस्ट होती है कि ऐसी तंत्रिका केंद्रीय तंत्रिका तंत्र जो नियामक या उद्दीपन को संबंधित अंगों तक पहुंचाती है। जो भी हमारे उद्दीपन या तंत्रिका तंत्र है उससे अंगों तक पहुंचाने वाली को क्या बोलते हैं? प्रेरक अपवाही। जो फ्रेंड्स अंगों व ऊतकों को तंत्रिका तंत्र तक मतलब मस्तिष्क तक पहुंचाती है उसको तो बोलते हैं संवेदी या अभिवाही, और जो तंत्रिका तंत्र मस्तिष्क से अंगों तक सूचना पहुंचाती है उसको बोलते हैं प्रेरक या अपवाही। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, निम्न में से कौन परिधीय केंद्रीय तंत्र नहीं है? तो परिधीय तंत्र दो प्रकार का होता है फ्रेंड्स, एक होता है कायिक तंत्र और एक होता है स्वायत्त तंत्र। मेरुरज्जु इसका भाग नहीं होता। परिधीय तंत्र दो प्रकार के होते हैं, एक होता है कायिक और दूसरा होता है स्वायत्त। और उसके बाद स्वायत्त जो है फ्रेंड्स, ये स्वायत्त भी दो भागों में बंटा होता है, एक का नाम होता है अनुकंपी और एक का नाम होता है परानुकंपी। और ये जो मेरुरज्जु है फ्रेंड्स, ये किसका भाग होता है? ये होता है केंद्रीय तंत्रिका तंत्र का। केंद्रीय तंत्रिका तंत्र दो भागों में बंटा होता है, जिसमें से एक मेरुरज्जु होता है और एक मस्तिष्क होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, तापमान नियंत्रण, मानव व्यवहार और रुधिर परिसंचरण व श्वसन आदि को नियंत्रित कौन करता है? तो ये जो नियंत्रित करता है ये मस्तिष्क का कार्य होता है फ्रेंड्स। किसका होता है? मस्तिष्क का कार्य होता है। यहां आप देख रहे होंगे मस्तिष्क जो होता है 1.5 किलो वजन का होता है और शरीर का एक जटिल अंग माना जाता है जो खोपड़ी के द्वारा सुरक्षित रहता है और मस्तिष्क के आवरण के बीच में एक खांच की तरह द्रव्य भी पाया जाता है, जिसको मस्तिष्क मेरु द्रव्य के नाम से भी जानते हैं। ये मस्तिष्क के बारे में कुछ स्पेसिफिक टॉपिक है और मस्तिष्क को तीन भागों में बांटा गया है, एक अग्र मस्तिष्क, एक मध्य मस्तिष्क और एक पश्च मस्तिष्क। नेक्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पे है, निम्न में से मस्तिष्क के प्रकार है। अभी मैंने कहा तीन प्रकार होते हैं, अग्र मस्तिष्क भी है, मध्य मस्तिष्क भी है और पश्च मस्तिष्क भी है। यहाँ कुछ अग्र मस्तिष्क के बारे में स्पेसिफिक बातें आपको इंफॉर्मेशन दे रखी है, देख सकते हैं आप स्क्रीन पे कि अग्र मस्तिष्क को ही पर मस्तिष्क बोलते हैं। पहली बात, थैलेमस हाइपोथैलेमस से मिलकर इसका निर्माण होता है। परमस्तिष्क मानव मस्तिष्क का 80 से 85 प्रतिशत भाग है। मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग परमस्तिष्क या अग्र मस्तिष्क होता है। ये जो भाग होता है यहाँ पर ज्ञान, चेतना, सोचने विचारने का कार्य संपादित किया जाता है। तो कभी भी आपसे पूछा जाए कि ज्ञान, चेतना, सोचने विचारने का कार्य कहाँ संपादित होता है, तो आपका आंसर होना चाहिए अग्र मस्तिष्क या परमस्तिष्क। एक लंबा गहरा विदर होता है जो परमस्तिष्क को दाएं व बाएं गोलार्ध में व्यक्त करता है। तो परमस्तिष्क या अग्र मस्तिष्क दो भागों में क्या होता है, विभाजित, विभाजित होता है, एक बायां भाग और एक दायां। प्रत्येक गोलार्ध में धूसर द्रव्य पाया जाता है जो प्रांतावस्था या वल्कुट या कॉर्टेक्स कहलाता है। तो ये भी क्वेश्चन रिपीट हो चुका है कि निम्न में से किसके अंदर वल्कुट या कॉर्टेक्स पाया जाता है, तो फ्रेंड्स ये अग्र मस्तिष्क या परमस्तिष्क में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पे है, भूख, प्यास, निंद्रा, ताप, थकान, इसका ज्ञान कौन कराता है? तो इसका ज्ञान कौन कराता है फ्रेंड्स? हाइपोथैलेमस करवाता है। कौन करवाता है? हाइपोथैलेमस। यहां आप देख सकते हैं हाइपोथैलेमस या थैलेमस प्रमस्तिष्क के ही भाग होते हैं। अगर मस्तिष्क को दो गोलार्ध आपस में, अगर मस्तिष्क के भी हमने देखे थे दो गोलार्ध थे दाएं और बाएं, उनको आपस में कनेक्ट कौन करता है? कार्पस कैलोमस की पट्टी के द्वारा दोनों भाग जुड़े रहते हैं। परमस्तिष्क के चारों ओर से थैलेमस से घिरा होता है। परमस्तिष्क चारों ओर से किससे घिरा रहता है? थैलेमस से। और थैलेमस संवेदी व प्रेरक संकेतों का केंद्र है। शुरुआत में हमने देखे थे संवेदी और प्रेरक केंद्र, उनका जो केंद्र बिंदु होता है वो कौन सा होता है? थैलेमस होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे कि निम्न में से, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, कि निम्न में से कौन से मस्तिष्क का भाग चार भागों में बंटा रहता है? ऊपरी दो पिंड दृष्टि के लिए और निचले दो पिंड श्रवण के लिए उत्तरदायी होते हैं। ये चार भागों में कौन बनता रहता है फ्रेंड्स? मध्य मस्तिष्क बनता रहता है। और मध्य मस्तिष्क के प्रत्येक पिंड को कार्पोरा क्वाड्रिजेमिना के नाम से भी जाना जाता है। तो किसका जो भाग है जिसको कार्पोरा क्वाड्रिजेमिना के नाम से जानते हैं? मध्य मस्तिष्क। तो अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो शेयर करें और सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पे यहाँ देख सकते हैं, निम्न में से मस्तिष्क का कौन सा भाग पोंस व मध्यांश को समाहित करता है? पोंस और मध्यांश को समाहित करने वाला जो भाग है फ्रेंड्स, उस भाग का नाम होता है पश्च मस्तिष्क। क्या बोलते हैं इसको? पश्च मस्तिष्क के नाम से जानते हैं। पश्च पश्च मस्तिष्क को ही फ्रेंड्स हिंड ब्रेन बोलते हैं, मतलब इसी का ही दूसरा नाम होता है अनुमस्तिष्क। अनुमस्तिष्क बोल दिए, पर मस्तिष्क बोलिए, सॉरी मध्य मस्तिष्क। इसका थोड़ा सा करेक्ट करना पड़ेगा फ्रेंड्स, ये इसका आंसर नहीं है। आपसे क्वेश्चन जो पूछा गया है, मध्य मस्तिष्क का तो चार भाग होते हैं, जो ऊपर वाले दो और नीचे वाले दो, दृष्टि और श्रवण के लिए उत्तरदायी। ये क्वेश्चन जो है वो ये है फ्रेंड्स कि निम्न में से मस्तिष्क का कौन सा भाग पोंस व मध्यांश को समाहित होता है, तो इसका आंसर होता है अनुमस्तिष्क। अनुमस्तिष्क का ही दूसरा नाम क्या होता है फ्रेंड्स? पश्च मस्तिष्क। क्या होता है? पश्च मस्तिष्क। यहां आप देख सकते हैं स्पेसिफिक जानकारी अनुमस्तिष्क के बारे में। अनुमस्तिष्क जो ऐच्छिक पेशियों को नियंत्रित करता है। कभी भी पूछा जाए ऐच्छिक पेशियों को नियंत्रित कौन सा मस्तिष्क करता है, तो पश्च मस्तिष्क या अनुमस्तिष्क आंसर होना चाहिए। ये एक विलगित सतह वाला भाग है जो न्यूरॉन्स को अतिरिक्त स्थान प्रदान करता है। पोंस मस्तिष्क के विभिन्न भागों को आपस में जोड़ता है। अच्छा क्वेश्चन बन गया कि मस्तिष्क के विभिन्न भागों को आपस में जोड़ने वाला अंग कौन सा है, तो पोंस है। मध्यांश क्या करता है? अनैच्छिक क्रियाओं को नियंत्रित करता है। अनैच्छिक क्रियाएं कौन सी? जो बिना इच्छा के अनुसार होती है, जैसे धड़कन, हृदय की धड़कन है, जैसे रक्तदाब है, पाचक रस है, ये कुछ ऐसी क्रियाएं होती है फ्रेंड्स जो अनैच्छिक होती है और इनका नियंत्रण किसके द्वारा होता है? मध्यांश इसके लिए कंट्रोलिंग पावर होती है, और जो ऐच्छिक क्रियाएं होती है उनका अनुमस्तिष्क के द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, अच्छे लेवल का क्वेश्चन है कि प्रतिवर्ती क्रियाओं के संचालन व नियमन करने के लिए कार्य करती है, साथ ही मस्तिष्क से प्राप्त तथा मस्तिष्क को जाने वाले आवेगों के लिए पथ कोण प्रदान करता है। तो ये काम होता है फ्रेंड्स किसका? मेरु रज्जु का कार्य होता है। यहां देख सकते हैं मेरु रज्जु लगभग पांच सेंटीमीटर लंबी होती है और पश्चिम मस्तिष्क के मध्यांश के जरिए मेरु रज्जु से जुड़ा रहता है। पश्चिम मस्तिष्क का जो मध्यांश होता है वो किसके द्वारा जुड़ा रहता है? मेरु रज्जु के। और इसके दो भाग होते हैं मेरु रज्जु के, भीतरी सतह को धूसर द्रव्य और बाहरी सतह को श्वेत द्रव्य के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स स्क्रीन पे, मस्तिष्क तथा मेरुरज्जु से निकलने वाली तंत्रिकाओं का समूह जो केंद्रीय तंत्रिका को जाने व वहां से आने वाले संदेशों को पहुंचाने का कार्य करता है। तो ये कार्य किसका है फ्रेंड्स? ये होता है परिधीय तंत्रिका तंत्र का काम। किसका होता है फ्रेंड्स? परिधीय तंत्रिका। और परिधीय तंत्रिका दो प्रकार के होते हैं, एक होते हैं कायिक तंत्रिका तंत्र और एक होता है स्वायत्त तंत्रिका तंत्र। यहां आप देख सकते हैं कि निम्न में से कौन सा भाग उन क्रियाओं को संपादित करता है जो व्यक्ति अपनी इच्छा के अनुसार करते हैं। तो व्यक्ति जब अपनी इच्छा के अनुसार कार्य करता है तो इसका संपादन किया जाता है कायिक तंत्रिका तंत्र का। कौन सा होता है? कायिक तंत्रिका तंत्र। यहां आप देख सकते हैं स्वायत्त तंत्रिका तंत्र जो व्यक्ति की इच्छा के अनुसार संपादित नहीं होती, सबसे जो कार्य किए जाते हैं इनको संपादित कौन करता है? स्वायत्त तंत्रिका तंत्र। और जो व्यक्ति अपनी इच्छा के अनुसार काम करता है वो है कायिक तंत्रिका तंत्र। कायिक तंत्रिका तंत्र और स्वायत्त तंत्रिका तंत्र दोनों ही फ्रेंड्स परिधीय तंत्रिका तंत्र के भाग है। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे कि निम्न में से कौन आपातकाल की परिस्थितियों में व्यक्ति को अतिरिक्त ऊर्जा प्रदान करता है? तो आपातकाल की परिस्थितियों में व्यक्ति को अतिरिक्त ऊर्जा प्रदान करने वाले अंग का नाम क्या है? अनुकंपी तंत्रिका तंत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, यहां देख सकते हैं आपातकाल की परिस्थिति में हृदय की गति का तेज हो जाता है, श्वास की गति बढ़ जाती है। ये सब कंट्रोलिंग पावर किसके पास होती है? अनुकंपी तंत्रिका तंत्र के पास। नेक्स्ट क्वेश्चन है आंखों की पुतली का सिकुड़ना, लार व पाचक रसों में वृद्धि होना, लार व पाचक रसों में वृद्धि होना, ये किसके द्वारा कंट्रोलिंग होती है? तो ये होती है परानुकंपी के द्वारा। किसके द्वारा फ्रेंड्स? परानुकंपी तंत्रिका तंत्र के द्वारा। तो इस तरह से आज हमने ये आप देख सकते हैं ये तंत्र शारीरिक ऊर्जा का क्या करता है? संचयन करता है और विरामावस्था में ये तंत्र क्रियाशील होकर ऊर्जा का संचयन भी करता है। ये काम किसके? परानुकंपी तंत्रिका तंत्र। आशा करता हूं वीडियो पसंद आया होगा और अगर वीडियो पसंद आया तो इसे सब्सक्राइब करें और अन्य फ्रेंड के साथ शेयर करें, क्योंकि आज मैंने जितने भी एनसीईआरटी फ्रेंड्स ये आप देख सकते हैं ये जो हमारा कंटेंट है एनसीईआरटी और आरबीसी पाठ्यक्रम पर आधारित है, जो एग्जाम की दृष्टि से ऑथेंटिक्स बुकें मानी जाती है। जितने भी मानव मस्तिष्क से संबंधित क्वेश्चन बन सकते थे उतने क्वेश्चन मैंने आपको स्क्रीन पर दिखाए। इसके अलावा इसकी जो स्पेसिफिक जानकारी है हिंट के तौर पर वो भी मैंने आपके साथ शेयर की। तो अब आपका काम है कि मैंने आपके साथ एनसीईआरटी आरबीसी पाठ्यक्रम पर आधारित टॉपिक शेयर किए, आप अन्य फ्रेंड को शेयर करें। तो होली पर्व 2022 की सभी को फिर से हार्दिक बधाई। चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करें। Thanks woching my video. Thank you sir.